इश्क बाजी के इस सफर में आपको दे लेते हैं अपडेट उस खास ख़बर की जो कहानी में जहां नए नए ट्विस लेकर आएगी तो वहीं दूसरी तरफ कहानी में किसी बड़े नए अक्टर की इंट्री भी करवा सकती है लेकिन सिफ क्यामियो के रूप में जी हाँ, ख़बरों के माने तो सेरल इश्क बाज के अंदर अब आप देखने वाले हैं कि कहते शिवाय अबानने वाली कहानी का हीरो और एंटी हीरो दोनों ही बनने जा रहा है क्योंकि भाई कहानी के अंदर शिवाय को रागनी का असली रूप पता चल चुका है और आज के एपिसोड में तो अच्छा खासा असली रूप देख लेगा शिवाय रागनी का जिसमें रागनी ना सिर्फ प्लानिंग करती भी उसको नजर आ रही होगी बल्कि उसका पाग पूरी दुनिया के सामने खोल देगा और साथ ही मीडिय के सामने एलान कर देगा कि रागनी उसकी कुछ भी नहीं लगती है और जो लगती है वो आपको जल्द ही पता लगने वाली और पेछे चोड़ कर आपको बता देते हैं रागनी वाले ट्राइक के बारे में और कुछ दरसल अब होने वाला है शादी के दिन एक और बहुर बढ़ा ड्रामा जब शिवाय खुद लाने वाला है सिधार्थ को जी यहां रागिनी के सपनों का राजकुमार और रागिनी के सपनों का वॉइफिन भी जो उसको हैरस करता था लेकिन आपको बता दे कि इस बार गौरी या फिर भवया नहीं बलकि शिवाय खुद लाने वाला है सिधार्थ को इस शादी में जो ना सिर्फ रागिनी की पोल खोलेगा बलकि उसकी ओमाय माता करने में भी शिवाय की मदद करने वाला है लेकिन अब इसके साथ ही क्या कुछ होता चला जाएका कहानी में और कैसे भला भरागिनी की ओमाय माता खुद करेंगे शिवाय सिधार्थ मिलकर और आकिरकार इस पूरे खेल का होगा परदाफाश देखने में आने वाला है बहुत ही जादा मसा तो ज़रूश है कीजिए हम से पने व्यूज अपने कामेंट्स के तुरू कि आप कितना ज्यादा एकसाइड़ है इस ट्रैक को देखने के लिए और साथ ही साथ इस ट्रैक के अंदर शिवाय का ये तड़ी बात वाला रूप देखने के लिए जरूर शेगी जब सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल टॉप न्यूस ज़स्ट फर यू जहां आपको मिलेगी इसको बादी से जुडी हाल लेटेस्ट अप्डेट टॉप न्यूस से आज था की रिपोर्ट